nishthamodule13 विद्यालय नेतृत्व संकल्पना और अनुप्रयोग। देखेंगे इसकी हम लोग इस वीडियो में मुख्य प्रश्नोत्तरी को, जो कि सभी राज्यों के लिए है। कुछ राज्यों में ये प्रशिक्षण हो चुका है, कुछ राज्यों में इसका प्रशिक्षण होने वाला है। तो किस प्रकार से इस प्रश्नोत्तरी को हम सॉल्व करेंगे, तो शुरू करते हैं इसे। तो शुरू करते हैं इन प्रश्नोत्तरी को। सबसे पहला प्रश्न देख लेते हैं। तो पहला प्रश्न क्या दिया गया है यहाँ पर, सबसे पहले विद्यालय के स्टाफ के साथ दल अधिगम की प्रक्रिया का समेकन करने के लिए उचित अवसर क्या हैं? कक्षा कक्ष, स्टाफ मीटिंग, रसोई घर और ऊपर वाला विकल्प हम आपको पूरा दिखा दे रहे हैं, खेल का मैदान। तो इसका सही उत्तर होगा, यानी कि हम यहाँ पर तीसरे पर स्टाफ मीटिंग पर टिक करते हैं और इस पर टिक करने के बाद में नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं। इसके बाद में इस प्रश्न को देख लेते हैं। विद्यालय नेतृत्व का सीधा प्रभाव छात्र अधिगम पर पड़ता है, इसका अर्थ क्या है? विद्यालय का चक्कर लगाना, विद्यालय प्रमुख द्वारा कक्षा में शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में सम्मिलित होना, अकस्मात छात्रों की नोटबुक का निरीक्षण करना, अध्यापकों को नए शिक्षण तरीकों का प्रयोग करने में सहायता करना। तो इसका हम जो सही टिक लगाते हैं वो अकस विद्यालय प्रमुख द्वारा कक्षा शिक्षण कक्षा शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में सम्मिलित होना। इसको टिक करने के बाद में आगे चलते हैं, देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न को। तो जो नेक्स्ट प्रश्न है वो है विद्यालय विकास योजना किसके लिए उपयोगी होती है? तो विद्यालय का विजन निर्मित करने के लिए, विद्यालय से संबंधित क्षेत्रों का आकलन करने के लिए, विद्यालय में उपलब्ध संसाधनों का आकलन करने में और केवल प्रशासकीय उद्देश्यों के लिए। हम प्रशासकीय उद्देश्यों पर टिक करते हैं और नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। तो नेक्स्ट प्रश्न अब यहाँ पर है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सक्रिय अधिगम नहीं है? तो पहला है सक्रिय अधिगम एक दूसरे से सीखने को प्रेरित करता है, सक्रिय अधिगम व्यक्तिगत सोच को प्रोत्साहित नहीं करता है, सक्रिय अधिगम विश्लेषणात्मक सोच पर जोर देता है, सक्रिय अधिगम में अध्यापक सुगमता करता होता है। तो इसमें बात है नहीं की, तो नहीं के लिए हम इसमें टिक करते हैं दूसरे विकल्प पर। सक्रिय अधिगम, इसमें सक्रिय अधिगम व्यक्तिगत सोच को प्रोत्साहित नहीं करता है। देखते हैं नेक्स्ट की ओर। तो नेक्स्ट प्रश्न है हमारे सामने, विद्यालय में अधिगम संस्कृति विकसित करने की संकल्पना को निम्न इनमें से कौन सा विकल्प सुपरिभाषित कर सकता है? अधिगम प्रतिफल, विद्यालय विकास योजना, साझा दृष्टिकोण का निर्माण, दल अधिगम। इसमें हम कहते हैं चौथे पर टिक और चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। तो नेक्स्ट प्रश्न हमारा है, इनमें से कौन से अकादमिक नेतृत्व के मुख्य अवयव नहीं हैं? सक्रिय अधिगम, शिक्षण शास्त्र विषय वस्तु ज्ञान, अकादमिक पर्यवेक्षण, प्रशासनिक नियमों एवं विनियमों की समझ। तो इसमें हम टिक करते हैं नीचे यानी कि चौथे विकल्प पर, प्रशासनिक नियमों एवं विनियमों की समझ। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर। तो नेक्स्ट प्रश्न हमारा है, शिक्षण शास्त्र विषय वस्तु ज्ञान की संकल्पना में निम्न में से कौन सा बिंदु सहायक नहीं है? तो पहला विकल्प है इसमें विषय वस्तु का ज्ञान, विषय की शिक्षण शास्त्र संबंधी समझ, छात्रों की अधिगम संबंधी आवश्यकताएं एवं विविधता, विद्यालय के भौतिक संसाधन। तो इसमें जो सही विकल्प है विद्यालय के भौतिक संसाधन, उस पर टिक करते हैं। और अब चलते हैं नेक्स्ट की ओर। तो नेक्स्ट प्रश्न है, स्वयं विद्यालय अध्यापक नेतृत्वकर्ता के रूप में विकसित करने हेतु तीन मुख्य अवयव हैं। ज्ञान संप्रेषण एवं नकारात्मक सोच, ज्ञान कौशल एवं अभिवृद्धि, सकारात्मक सोच, अनम्य होना एवं संप्रेषण और अभिवृद्धि कौशल एवं संप्रेषण। यहाँ पर हम दूसरे विकल्प पर टिक करते हैं और आगे बढ़ते हैं। दूसरा विकल्प यानी ज्ञान कौशल और ज्ञान कौशल एवं अभिवृद्धि। नेक्स्ट प्रश्न, नेक्स्ट प्रश्न है, विद्यालय प्रमुख के तौर पर विद्यालय नेतृत्वकर्ता की क्या भूमिका होनी चाहिए? नंबर एक, एक नेतृत्वकर्ता के रूप में, लीडर बाय पोजीशन के रूप में, लीडर बाय एक्शन के रूप में, या लीडर बाय पोजीशन के साथ साथ लीडर बाय एक्शन के रूप में। तो यहाँ पर हम चौथे विकल्प को टिक करते हैं और चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। तो जो नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, प्रभावशाली नेतृत्व कर्ता बनने के लिए स्वयं के कौन से दो महत्वपूर्ण गुण आवश्यक हैं? प्रशासक एवं प्रबंधक, आयोजक एवं आयोजनकर्ता, पहलकर्ता एवं सकारात्मक दृष्टिकोण, खलल पैदा करने वाला एवं शिकायती रवैया। तो इसमें हम टिक करते हैं तीसरे विकल्प को, यानी पहलकर्ता एवं सकारात्मक दृष्टिकोण। चलते हैं आगे और इस प्रकार से सबमिट टू कंटिन्यू आ गया। यहाँ पर हमने टोटल दस प्रश्नों को हल किया और कोई भी प्रश्न स्किप नहीं किया, दसों के आंसर दिए। अब हम यहाँ पर करते हैं सबमिट, और जैसे ही आप सबमिट करोगे तो आपका रिजल्ट आपको सामने दिख जाएगा। यदि यहाँ पर आपका स्कोर कम रहता है तो इस रेडो बटन पर क्लिक करके आप दोबारा से इन्हें प्रश्नों को कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा।